photography ट्यूटोरियल्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और नए वीडियो के नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को दबाएँ।
Hey guys, welcome back to my channel. दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि Nikon D3500 DSLR में subject tracking autofocus system कैसे यूज़ करते हैं। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिएगा। अब यहाँ पे बता दूँ आपको करना क्या है। ये जो लाइव व्यू मोड है पहले उसे एक्टिवेट करना है, ठीक है। उसके बाद आई बटन दबाकर आपको फोकस मोड में जाना है। फोकस मोड में आपको ए एफ एफ सेलेक्ट करना है। उसके बाद बाहर आने के बाद आपको ए एफ एरिया मोड में जाना है। ए एफ एरिया मोड में यहाँ पर लास्ट ऑप्शन दिया है subject tracking ए एफ, उस पर जाकर ओके दबा दीजिए। इससे आपका subject tracking focusing system activate हो जाएगा। अब समझ लीजिए ये जो बैकग्राउंड में ये डॉल है ये मेरा सब्जेक्ट है और मुझे इसकी आँख के ऊपर फोकस लॉक करना है। तो जो ग्रीन बॉक्स है, जो मेरा फोकस स्क्वायर है, मैं सब्जेक्ट की आँख के ऊपर लेकर जाऊंगा और एक बार ओके दबा दूंगा। अब जैसे ही मैं ओके दबाता हूँ, ये जो फोकस स्क्वायर है सब्जेक्ट की आँख के ऊपर लॉक हो गया। अब देखिए मैं मेरा कैमरा मूव कर रहा हूँ तो उसके साथ साथ जो फोकस स्क्वायर है वो सब्जेक्ट की आँख के ऊपर लॉक है और इसे कंटिन्यूसली ट्रैक कर रहा है। अगर मेरा सब्जेक्ट भी मूव होता है देखिए तो भी जो है ये फोकस स्क्वायर उसके ऊपर लॉक है, ठीक है। इस तरह जो है subject tracking auto focusing system use होता है। आई होप इस वीडियो से आपको जानकारी मिली होगी। दोस्तों मेरे चैनल पे निकॉन डीएसएलआर के सारे ट्यूटोरियल्स अवेलेबल है। किसी भी टॉपिक पर डाउट या क्वेश्चन मुझे कमेंट कीजिए और ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिए। Thank you very much for watching this video guys. Enjoy photography.